तो यहाँ से तुम देखोगे तो बेसिकली अब ये देखो, ये जो मैच कराना हम लोग को वैल्यू निकालना है ए और बी का, हमें डायमेंशनल फार्मूला कहता है एक सर्कल है, ये जो equation x square plus A square plus Y square, x की जो है वो x square plus Y square equal to A square कोई सर्कल है। तो एक्स और वाई क्या है, लेंथ है भाई, एक्स वाई और आर ए ये सारे क्या है, लेंथ है, इन सबका डायमेंशनल फार्मूला एल है, ठीक है। अब ये कहते हैं ओरिजिन में find out the correct dimension and new equation. अगर इक्वेशन, ये जो एक्चुअल इक्वेशन था, अगर ये मॉडिफाई होके ऐसे आया, ठीक है, तो अब हमें जो ए बी कांस्टेंट आए इनका डायमेंशनल फार्मूला निकालना बहुत आसान सवाल है। तो x माइनस ए और x माइनस कैपिटल ए और टी का होल स्क्वायर तुम देखोगे, इस पूरे का जो डायमेंशनल फार्मूला वो एल होना चाहिए, समझ रहे ना, इस पूरे का डायमेंशनल फार्मूला ए के बराबर होना चाहिए एल, या नहीं तो तुम ऐसे भी कर सकते हो कि ए प्लस बी बराबर सी है, तो ए अगर ए अगर लेंथ है तो बी भी लेंथ होगा, तो सी भी तो लेंथ होगा, और यहाँ माइनस भी रहे ए प्लस बी। इसका मतलब ये हुआ प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी से सेम लेंथ के ऐड होते हैं या सब्सट्रैक्ट होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि x बराबर होगा ए टी के डायमेंशनली, क्योंकि इसका भी डायमेंशन एल होना चाहिए, इसका भी एल होना चाहिए, आया समझ में। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से ए के आ जाएगा एक्स अपान टाइम टी, तो एक्स का एल था और इसका टी था, ए आ जाएगा एल टी माइनस वन, तो ए का आ जाएगा एल टी, एल टी, ओ हो हो हो, ए का आ जाएगा ए टी और यहाँ से टाइम टी, टी क्या है भाई, टी की पावर माइनस वन है ना, टी का जो डायमेंशनल फार्मूला है वो यहाँ से, हाँ जो टी का डायमेंशनल फार्मूला है वो टी की पावर माइनस वन है यार, तो टी की पावर माइनस वन है तो ये आ जाएगा एल टी आ जाएगा ए का, तो ए का एल टी मतलब ये हुआ अपना सेकेंड ऑप्शन सही है, ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है। इसी हिसाब से बी का निकाल लो, तो डायमेंशनली बी किसके बराबर होगा, टी अपान बी के, तो बी का डायमेंशनल फार्मूला क्या आ जाएगा, तो बी का आ जाएगा टी अपान वाई, तो टी का आ जाएगा टी की पावर माइनस वन और बी का आ जाएगा लेंथ एल है तो ये आ जाएगा एल टी की पावर माइनस वन, तो बी जाए, बी की जो आ जाएगा टी की पावर माइनस वन और एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस वन, तो ये अपना आ जाएगा बी का जो कि सही है सेकेंड ऑप्शन। तो आई होप कि आ, समझ में आ गया, प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी पर ये सवाल था, ठीक है।